कि क्या चीज़े जाखते हो यह मुरेना की काही गर्दक और यह कैसे बनती कितना हुआ इसमें अभी आपको दिखाते हैं पूरा प्रोसेस काड़ाई में पाई डाल दिया सबसा पहले काड़ाई में पाने लिया जो बुल सक्का के डाल जी कि अगरा है अदा है है अब इसको उन्दे हें का गरम कितने दिर तक होगया आज पर गरम दो जो तीन मिनिट तक इसी गरम होते रेगा अज जब तक पुर हैं चासनी नी अब यह देखिए गुड़ घुल चुका है और दीमी दीमी इसकी महेग भी आ रही है बहुत बढ़िया को बाल मार रहा है गुड़ कितना टाइम लगेगा पांच दस में टोल लगेंगे अच्छा यह देखिए चासनी में मिला जा रहा है तेल कुन सा तेल है अच्छा सोया बिन डाल दो या मूंग पली कोई साइब डाल दो अच्छा चासनी जले नहीं इसलिए तेल मिला जाता है ओके अभी तक कम सिकम 15 मिट के आसपास हो गो है यह चासनी बनने बनते हुए देख अभी तक किसी लाइट हो गोई एक दम जाग आगया है और कितना टाम लेगा इसको बस मतलब चासनी अब लगब लगब कम्प्लीट हो चुकी है देखिए कैसा इसको पेठा जा रहा है चासनी को ला लाके लाके और गाडा किया जा रहा है चलाएंगे नहीं तो जल जाएग यह भी बास सही है एकड़म टाइट पन आगया है चासनी में ओके यह देखिए और थोड़ा कलर में थोड़ा और प्रेट पन पे आ गई है इसको उठा के पटिया पे डालेंगे चलिया आगे यह उठा लिए और यह पलट दी पटिये पे वा जी वा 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 कलर तो इसक कलर देखिए इसका केसा हो दिया है अब किती देर किल तक यहां रहेगी है दो मिनिट मतब ठंडी होने के लिए निका लिए यह ओके बहुत बढ़िया जब आप चल दी स्टार्टिंग में यह चासनी जो वहां रखी है चासनी वह एसी थी अब जाके वह एसी बन गई है यह देखिए मूरेना के जादुगरों का कमाद यह देखिए क्या बना दिया है गूड और शक्कर का वा वा वास में टाइट पन आ गया है एकदम अभी ठंडी होने के अब इसको हेच के वह टाइट किया जा रहा है और इसका ब्राउन कलर से यह वाइट कलर इसमें हो जाएगा आटोमेटिक हो जाएगा कितने टाइम तक करोगे भी आई है पांच मिनिट तक यह प्रोसेश चलती रही है वा जी वा पलट पलट के लपेट लपेट के मतलब अब आख अच्छा यह सबसे बेश तिल्य वाइट कलर में यह देखे एक दम वाइट तंक दिन एक तंक बिनियों और काला पन बिल्कुल भी निया तिल्ली पे वह जी वा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया और यह तिल्ली इस ताइप से सिखेगी दोसे तीन मिनिट तक दोसे तीन मिनिट तक तिल्ली इसी सिखाएगी और यह तिल्ली डाल दी है दूसरी कड़ाई में हल्की से थोड़ी थंडी होने के लिए अच्छा अच्छा यह आप इसका कलर देखिया पर ब्राउन था पुरा वाइट हो गया वा जी वा अब इसको इसमें मिलाया जाएगा गरम गरम तिल्ली में ब्या हाथ नहीं जलते हैं अपके अरे वा जी वा यह देखिए गरम गरम तिल्ली में जो हमारे गुड की चासनी थी वह देखिया बेसी हो गोई और उसको अब तिल्ली में मिला जा रहा है वा जी वा गरम गरम तिल्ली में भिया के देखिए एकदम य सब्सक्राइब करते हैं रात के बारा बैता है जो ठंड में आपको जो गजक मिलती है वो इन्हीं हातों और इन्हीं मेनत का कमाल है वा जी वा सलाम मुरेना के जादू गरोग वा जी वा ये देखिए इसको अच्छी तरह से जो गुड़की चासनी जो इसी बन गई है उसको अ गई ये देखिऑ अबर तील को ढंड़ा कर रहे अब क्या करwheel आगोगा वट्ती करमा हीदना चीए ऑचा- Works Cr up ok जितना मुद्ता इसमें मिंक्स हो जा उत्ता जादे इसमें मिला देते हो आप तील वा जी वा ये देखिए पूरी तील पूरी यार पूरी तील इसमें मिक्स क तर्दी अब इसको पटिया पे लिजाए जाये एक फुटवाएंगे अच्छा चाब होई इसके खुटई जाए वा पाइता कि सबसे एमेजिंग मुझे खुटई है भूंट अब देखिए होईकि इसके पुटाई वा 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 व यह देखिए हतंब आप के वा जिवा धान से चारule कि अब देखिए्टम अब बहुद्ग का क्या अंतच वूर शकत्र का क्या एंगब तिल्दी मिला इक इसको पूटा जा यह पूरी पतली नहीं हो जाती तब तर कूटा जाएगा ओके फिर पलट परप फिर पूटा जाएगा अरे बाब इसा क्या गुना करा था इसको इत्ता पीट्रो यार इसको डबल वार ने कूटती है और खस्ता बना जाएगा अच्छा और यह खस्ता करने एक लिए डबल वार और पूटा जाता है इसका वाजी वाव जब तक पूरी तरफ यह देखें कंटीनियू तक अभी पांस मिनिट तक तो हो गए है कुटाई कड़तो हुए फिर भी भाईया रुकने का नाम नहीं ले रहे है हतोड़े पर हतोड़े दिये जा रहे है तिये जा किक ठीट यह बढ़िया का चिएक कब भीक जोन आत डिया है पूलंक्स के नामें सब्स प्रहा है बंड़तों प्तों आपकशहुप जोनी खेंग地 सबएं द्सकारे मैं उसका caja काया रहा है कि सब्सक्राइए में संब्सकृत एक जल्ठा इसकित न चल्द़ थे कंदार आपक चोकोर बनती हुआ चोकोर भी बनेगी रोल भी इससे ही बनेगा वा जी वा ये देखिए अभी वे लाइडिंग कर दिया अब उसके पर अलग से क्रॉस कटिंग की जा रही है ये देखिए पट्टे आटोमेटिक निकलने लगी है वा जी वा क्या बात है को ये मार्केट में जाने के लिए ओके लिए ये देखिए ओके ये हमारा रेडियो मार्ट पर महां हो रही है कटिंग ये देखिए मार्केट में जाने के लिए बिल्कुल रेडियो चुकी है खस्ता हो जाएगी इसको गरम गरम में चाह तो रोल मुना लो पट्टी में पर मू इसमें मावा बर सकते हैं अपने जो भी एच्छा अनुसार वा जी रोल बन जाएंगा जब तक गजग गरम है तब तक इसको आम कोई शेफ में ढाल सकते हैं इसका रोल भी बना सकते हैं समोसा भी बना सकते हैं यह रोल बन गया वा जी वा जी वा जी वा यह देखिए उसी गजग से रोल तयार और यह गजग स्क्वेर में तयार वा जी वा यह देखिए अब यह हो गई है बेचने के लिए रिटी बड़ाओ